Welcome friends, और आप लोग देख रहे हैं SUVAM TECH MSD. तो आज मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से आप लोग voter card के साथ aadhar link कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा किस तरह से आपको मोबाइल से माध्यम से आप लोग voter card के साथ aadhar link करेंगे। तो सबसे पहले प्ले स्टोर में आपको जाना है और सर्च करना है वोटर हेल्पलाइन, ठीक है। और ये जो ये वाला जो एप्लीकेशन है इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद सिंपली इस एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। तो ओपन करने के बाद यहाँ पे छः तरह के आपके ऑप्शन आएंगे। तो आपको क्या करना है, फर्स्ट वाले जो ऑप्शन वोटर रजिस्ट्रेशन, तो इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत तरह के ऑप्शन आपके सामने मिलेंगे, करेक्शन या डिलेशन सब कुछ यहाँ पे मिलेंगे। तो आपको एकदम नीचे में फॉर्म सिक्स बी ये जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक करना है, एकदम नीचे जो ऑथेंटिकेशन है। तो वो नीचे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से एक इंटरफेस आएंगे, ठीक है। तो उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट let's start के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इस ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर है यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डाल दीजिए और डालने के बाद यहाँ पे सेंड ओटीपी पर क्लिक कर दीजिए। तो क्या होगा, आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएंगे और इस ओटीपी को आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा जो ओटीपी है यहाँ पे सबमिट कर देता हूँ। उसके बाद प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। अभी क्वेश्चन पूछ रहा है do you already have voter ID, तो येस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जस्ट यहाँ पे नीचे में नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं नेक्स्ट कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे नीचे में आपका जो स्टेट है यहाँ पे आपका स्टेट सेलेक्ट करना है और ऊपर में आपका वोटर आईडी नंबर यहाँ पे डालना है, ठीक है, आपका जो voter card है उस नंबर। उसके बाद यहाँ पे आपको फेच डिटेल्स के ऊपर आपको क्लिक करना है एक बार, ठीक है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा। उसके बाद प्रोसीड वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे प्रोसीड ऑप्शन पर मैंने क्लिक कर दिया हूँ। अभी पूरा डिटेल्स आपके सामने यहाँ पे शो करने लग जाएंगे, ठीक है। तो पूरा डिटेल्स आप लोग पढ़ लीजिएगा, उसके बाद नेक्स्ट कर दीजिए। तो यहाँ पे पॉपअप खुलेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन क्लिक करने के बाद यहाँ पे एकदम नीचे में आधार डिटेल्स का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे क्या करना है, आपका जो आधार नंबर है यहाँ पे आपको डालना है, ठीक है। तो यहाँ पे डाल दीजिए आपका आधार नंबर। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पे आप मोबाइल नंबर ऐड कर सकते हैं। उसके अलावा आप ईमेल आईडी भी यहाँ पे अटैच कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे Aadhaar card number, email ID सब कुछ यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा जो मोबाइल नंबर है यहाँ पे डाल देता हूँ।
उसके बाद यहाँ पे आप लोग आपका ईमेल आईडी यहाँ पे दे सकते हैं, अदरवाइज़ आप लोग छोड़ भी सकते हैं क्योंकि यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद आपका जो प्लेस है यहाँ पे डालना है। उसके बाद डन ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। बट क्लिक करने के से पहले पूरा डिटेल्स आप लोग ठीक ठाक से देख लीजिएगा, उसके बाद प्रोसीड कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस पूरा अभी डिटेल्स पढ़ लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे डन वाला ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद आपको पूरा फॉर्म यहाँ पे फिल फॉर्म आपके सामने आ जाएंगे। तो आप लोग पूरा फॉर्म को देख लीजिए, उसके बाद कंफर्म कीजिए, ठीक है। तो पूरा फॉर्म देखने के बाद यहाँ पे आप लोग कंफर्म कीजिएगा। तो यहाँ पे मैं कंफर्म कर देता हूँ और कंफर्म करने के बाद यहाँ पे आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। मेरा ऑलरेडी हो चुका है, तो यहाँ पे सक्सेसफुल ऑलरेडी दिखा रहा है। तो आप लोग डन कीजिएगा तो क्या होगा, आपका पूरा प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगा। तो I hope आपको वीडियो को पसंद आए, और वीडियो को पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। और कोई भी दिक्कत आ जाता है फॉर्म फिल करने समय तो नीचे कमेंट कर लीजिए कहाँ पे आपका प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसके ऊपर इसके रिगार्डिंग मैं आपको आंसर दे दूंगा। And thanks for watching this video.